आदाब, आपका इस्तकबाल है हमारे चैनल Shama-e-Urdu Hindi में। आज हम करेंगे NIOS class 12 computer science 330 का TMA, जो कि आपको जुलाई तक जमा करना है। जिन बच्चों का एग्ज़ाम अक्टूबर नवंबर में है, 31 जुलाई इसकी लास्ट डेट है, जब तक आपको जमा करना है। ये ऑनलाइन अगर जमा कराना चाहते हैं तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर है वहाँ से। और अगर असाइनमेंट बनवाने हैं, प्रैक्टिकल असाइनमेंट की PDF या कुछ भी ऐसी चीज़ चाहिए जो प्रैक्टिकल असाइनमेंट नोट्स या हेल्प बुक या किसी चीज़ की PDF Urdu से रिलेटेड या क्लासेस लेनी है तो कांटेक्ट कर सकते हैं। पहला सवाल है, प्राइमरी मेमोरी के तसव्वुर की वजाहत करें, रैम और रोम की भी वजाहत करें। देखिए, प्राइमरी मेमोरी को मेन मेमोरी भी कहा जाता है या अंदरूनी मेमोरी का हवाला भी दे सकते हैं। और बुनियादी स्टोरेज, कंप्यूटर के वो तमाम याददाश्त जब तक डेटाबेस का इस्तेमाल करते हुए प्रोसेस के ज़रिए बराह रास्त रसाई हासिल की जाती है, उन्हें प्राइमरी मेमोरी कहा जाता है। इसके बाद है अगला रैंडम एक्सेस मेमोरी, ये इसी में ही है, यानी रैम। रैंडम एक्सेस मेमोरी गैर मुस्तहकम है जो सिर्फ तमाम रैम डेटा को उस वक्त तक बरकरार रखती है जब तक कि कंप्यूटर चलता है। सिर्फ पढ़ने की मेमोरी रोम तवील मुद्दत अंदरूनी मेमोरी है, यानी नॉन वॉल्यूमेंट मेमोरी, जो बिजली के बहाव के बगैर डाटा को बरकरार रखती है। मतलब फॉर एग्जांपल अगर आपका जो है लाइट चली गई जब भी है बरकरार रहता है। अगला सवाल जो आपको आएगा, देखो दो में से एक करने हैं, तो इसमें से जो मैंने करा है वो आप सवाल पढ़ेंगे वहीं आ जाएगा। ट्रांसमिशन के मुख्तलिफ तरीके क्या है? ट्रांसमिशन के मुख्तलिफ तरीके दर्ज ज़ैल है, ठीक है। स्पैनिंग मोड चैनल को पूरी सलाहियत को एक सिमत में डाटा भेजने के लिए इस्तेमाल करता है। हाफ डुप्लीकेशन मोड में हर स्टेशन ट्रांसमिशन और वसूल दोनों कर सकते हैं, लेकिन एक ही वक्त में नहीं। इसके बाद है full duplex mode. Full duplex mode इस्तेमाल किया जाता है जब दोनों सिमतों में हर वक्त मौसूलात की ज़रूरत होती है, ताहम चैनल की सलाहियत को दो सिमतों के दरमियान तकसीम किया जाना चाहिए। ईमेल भेजने के इक़दामात लिखिए। ईमेल जो है कैसे, ईमेल भेजने के इक़दामात दर्ज ज़ैल हैं। नया पैगाम शुरू करने के लिए नया ईमेल मुंतखब करें। फील्ड में नाम या ईमेल BCC या CC दर्ज करें। अगर आपकी BCC नज़र नहीं आता तो BCC box में देखें। मौजू में ईमेल के पैगाम का मौजू टाइप करें जिसे क्या चीज़ भेज रहे हैं। कर्सर को ईमेल पैगाम की बॉडी में रखें और फिर टाइप करना शुरू करें।
अपने पैगाम को नाइब करने के बाद भेजें, फिर मुंतखब करें। चौथा सवाल है कि ऑपरेटिंग सिस्टम की मुख्तलिफ़ इक़साम की वजाहत करें। जो ऑपरेट करते हैं आप कंप्यूटर, उसकी जो अलग अलग टाइप्स हैं उसके बारे में बताना है। बहुत से मुख्तलिफ़ ऑपरेटिंग सिस्टम्स हैं जो मुख्तलिफ़ मकासिद के लिए तैयार किए जाते हैं। ठीक है, पेज ऑपरेटिंग सिस्टम, कंप्यूटर के कुछ अमल बहुत तवील और वक्त तलब होते हैं। इसी अमल को तेज़ करने के लिए इस किस्म की ज़रूरियात के साथ काम को एक साथ जमा किया जाता है और एक ग्रुप के तौर पर चलाया जाता है। Multitasking type sorting operating system. Type swapping operating system मुख्तलिफ ट्रेनिंग शेल पर मौजूद लोगों को एक ही वक्त में एक कंप्यूटर सिस्टम इस्तेमाल करने के काबिल बनाता है। प्रोसेसिंग टाइप CPU जो एक से ज़्यादा सारिफीन के दरमियान शेयर किया जाता है, इसे टाइप शेयरिंग कहा जाता है। इसके बाद है रॉयल टाइम OS। Input पर कार्रवाई करना और जवाब देने के लिए हकीकी वक्त को ऑपरेटिंग सिस्टम का वक्त का वक्फा बहुत छोटा होता है। पांचवा है WAN और LAN के दरमियान फ़र्क करें। LAN का मतलब होता है वाइड एरिया नेटवर्किंग और LAN का मतलब होता है लोकल एरिया नेटवर्किंग। ठीक है, वाइड एरिया नेटवर्किंग और लोकल एरिया। WAN की मलकियत निजी या अवामी हो सकती है। LAN की मलकियत निजी है। WAN की रफ्तार LAN से कम है, LAN की रफ्तार ज़्यादा है। इसी का बी पार्ट है कि starting work of base network. Starting work पर मौजूद तमाम कंप्यूटर और नोड एक मरकज़ी डिवाइस से जुड़ जाते हैं। इसी तरह एक सितारा बनता है। बेस नेटवर्क एक वाहिद मरकज़ी केबल पर मुश्तमिल होता है जिससे तमाम कंप्यूटर और दीगर आलात जुड़ जाते हैं। आखिरी सवाल है जो कि आपको करना है कि आप IT company में बतौर मैनेजर काम कर रहे हैं। आपको स्कूल की वेबसाइट के लिए प्रोजेक्ट बनाने की ज़रूरत है। प्रोजेक्ट मैनेजमेंट साइकिल के चंद नुकात लिखें। प्रोजेक्ट का आगाज़, मसाइल और मवाक़े की निशानदेही करें, ख़ात्मी मंसूबे का हदफ कायम करें, प्रोजेक्ट के मकासिद की वजाहत करें, बेहतरीन प्रोजेक्ट मैनेजमेंट और सॉफ्टवेयर्स का इंतखाब करें, लागत क़ायदे का तज्ज़िया करें, मफरूज़ा ख़तरा और रुकावट की फ़हरिस्त बनाएं।
ठीक है जी। तो ये जो है ये आपको मैंने TMA दिखाया किस चीज़ का भाई, ये दो कंप्यूटर साइंस का, ठीक है। तो ये एक शॉर्ट्स में मैंने आपको छोटी सी वीडियो के अंदर पूरा समझा भी दिया, बता भी दिया। तो आप बना लें और बहुत साफ़ सुथरा बनाइए, ज़्यादा नंबर मिलेंगे और ज़्यादा लिखने की भी आप कोशिश कर सकते हैं ताकि आपको अच्छे मार्क्स मिलें और आप अच्छे नंबर आज से पास हो जाएँ। शुक्रिया। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा।